Hello everyone, how are you, कैसे हैं आप लोग? किसी स्टूडेंट ने पूछा है कि सर हमारे पास Guardian And Wards Act है, इसका ऑब्जेक्ट क्या है, इसका मकसद क्या है? तो आइए देख लेते हैं इसका मकसद क्या है। थोड़ा मैंने लिखा है वो देख लें आप। Object of the act is to safeguard the rights and interest of the minors. इस एक्ट का जो मकसद है ना, जो हमारे पास पेवर जो मकसद है वो ये है कि जो माइनर्स हैं ना, जिसकी उम्र 18 साल से कम है, उनके जो भी राइट्स हैं, उनकी जो भी प्रॉपर्टी है, उनका जो भी इंटरेस्ट है ना, उनको सेफ गार्ड देना, उनको प्रोटेक्ट करना, उनका तहफ़्फ़ुज़ करना। Who is not sui juris, मैंने ये नहीं कह रहा कि who is juris sui juris, who is not sui juris, ये हमारे पास लैटिन टर्म्स है जिसका मतलब है इन वंस हमारे पास राइट्स, इन वंस राइट मतलब वो खुद अपने राइट्स का इस्तेमाल करना जानता हो, सुई जुरिस। ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर है। मतलब someone who is competent to enjoy their rights, मतलब who is not sui juris, मतलब जो ऐसा शख्स जो अभी तक सुई जुरिस ना हुआ हो, देयरफॉर वो शख्स incapable for looking after their own welfare, इसलिए वो अपनी भलाई खुद नहीं देख सकता कि मेरी भलाई किस में है। यहाँ तक बात क्लियर है। The state is the guardian of every minor, इसलिए जो रियासत है ना, जो गवर्नमेंट है ना, वो हर माइनर का जो है गार्जियन होती है। ठीक है, in every minor in realm, ठीक है, हकीकत में जो स्टेट है, जो गवर्नमेंट है, वो हर माइनर की गार्जियन होती है। And it has to exercise its functions through some, through some guardian appointed by its representative और गार्जियन कोर्ट। मतलब जो गवर्नमेंट है वो गार्जियन होती है हर एक माइनर की जो अपने राइट्स प्रोटेक्ट नहीं कर सकते, जो अपने राइट्स जो है उनको, अपने इंटरेस्ट जो है उनको संभाल नहीं सकते उनके। ठीक है, किसके ज़रिए, ठीक है, एक्सरसाइज करते हैं its functions through some appoint guardian appointed by its representative, या फिर गार्जियन जो है अपॉइंट किया गया हो किसके ज़रिए, गवर्नमेंट के ज़रिए। ठीक है, उसका नुमाइंदा कोई अपॉइंट करे उसको, या फिर गार्जियन को कोर्ट जो है वो अपॉइंट करे। आ रही बात समझ? तो फिर वो गार्जियन क्या करेगा, वो गार्जियन उस माइनर को, माइनर की सेफ गार्ड करेगा। ठीक है, उसका सेफ गार्ड बनकर रहेगा। गार्जियन मतलब संभालने वाला, सेफ गार्ड मतलब संभालने वाला। ठीक है, वो गार्जियन क्या होगा, वो सेफ गार्ड होगा किसका, उस माइनर का और उस माइनर की प्रॉपर्टी का। यह तक बात क्लियर है, वेरी सिंपल।
ठीक है, क्यों? क्यों? क्योंकि minors are considered to be too weak, मतलब बहुत कमज़ोर माने जाते हैं, to safeguard and protect their interest, कि वो अपने जो है राइट्स जो है ना वो प्रोटेक्ट कर सकें, इसलिए वो बहुत ही कमज़ोर माने जाते हैं। यहाँ तक बात क्लियर है, सिंपल है। क्योंकि बच्चे तो बच्चे होते हैं ना, छोटे बच्चे होते हैं, उनको नहीं पता है कि उनकी भलाई किस बात में है, आ रही बात समझ, क्या बुरा है क्या भला है वो नहीं जानते। इसलिए जो है वो माइनर जब तक वो बड़ा नहीं हो जाता, जब तक वो माइनर बड़ा नहीं हो जाता तब तक उसको गार्जियन जो है उसकी सेफगार्ड करेगा। यही मकसद है हमारे पास Guardian And Wards Act का। यहाँ तक बात क्लियर है, वेरी सिंपल। अगर आपको बात समझ में नहीं आती तो सिर्फ इतना समझ लें कि इस एक्ट का ऑब्जेक्ट सिर्फ और सिर्फ इतना है कि जो भी माइनर्स हैं ना, जो अभी तक कोर्ट्स में अपीयर नहीं हो सकते, या फिर हमारे पास सुई जूरिस जो वर्ड है उसका मतलब है एनी पर्सन, ठीक है, any person who is, who is enter into a contract without any restriction. मतलब सुई जूरिस तो वो है कि ऐसा शख्स वो कोई भी मुआहदा कर सके, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट कर ले, कोई भी एग्रीमेंट कर ले, ठीक है, उस पर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, ठीक है, ऐसा शख्स वो है सुई जूरिस। मगर यहाँ बात हो रही है कि who is not sui juris, मतलब जो सुई जूरिस ना हो, लाजमी नहीं है कि वो माइनर ही हो, वो इनकेपेबल हो सकता है, उसको फिजिकल जो है वो क्या हो सकती है। फॉर एग्जांपल कोई शख्स है पंद्रह साल का था माइनर, ठीक है, जब वो अट्ठारह साल का होने का आया तो क्या हो गया, सत्रह साल की उम्र में क्या हो गया, ये हमारे पास, हमारे पास ल्यूनेटिक्स या इडियट्स बन गया, पागल बन गया, ठीक है। तो फिर जब तक ये इडियट्स, इसकी जो ये बीमारी ख़त्म नहीं होती तब तक ये हमारे पास माइनर ही रहेगा और ये incapable to managing their affairs relating to their rights and property. यहाँ तक बात क्लियर है, बहुत सिंपल है कि ये जो एक्ट है ये सिर्फ इसलिए बना है कि जो भी माइनर्स हैं, जो भी इनकेपेबल है, ठीक है, अपने, अ, राइट्स, अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए उनकी, उनकी जो अगर प्रोटेक्शन दी जाएगी ना, वो इस एक्ट के तहत दी जाएगी थ्रू हमारे पास गार्जियन, और गार्जियन अपॉइंट होगा कोर्ट के ज़रिए या फिर गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी थ्रू इट्स रिप्रेजेंटेटिव, और वो गार्जियन उस माइनर की प्रॉपर्टी की प्रोटेक्शन करेगा, उसको माइनर को सेफगार्ड देगा। तो फिर यही इसका मकसद है, इसके अलावा और कोई भी मकसद नहीं है। आप चाहे कितना भी सर्च कर लें, इसके अलावा इसका कोई भी ऑब्जेक्ट नज़र नहीं आता। सिर्फ माइनर की भलाई के लिए ये एक्ट जो है वजूद में आया है और इसका यही मकसद है। और जब तक कोई कानून रहेगा तो इस एक्ट का यही मकसद रहेगा कि माइनर की प्रॉपर्टी जो है, माइनर या जो भी शख्स है इनकेपेबल है अपनी प्रॉपर्टी को मैनेज, अपनी प्रॉपर्टी के अफेयर्स को मैनेज करने के लिए, उनके राइट्स को सेफगार्ड, उनके राइट्स, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्शन देने के लिए जो गार्जियन आएगा वो उसकी क्या हमारे पास कोर्ट के थ्रू या गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू उसको क्या देगा, उसको सेफ गार्ड देगा, उसको प्रोटेक्शन देगा। बस सिंपल, ठीक है। क्या देगा हमारे पास, मकसद क्या है इसका Guardian And Wards Act 1890 का, कि सिर्फ और सिर्फ माइनर्स और ऐसे शख्स की प्रॉपर्टी और ऐसे शख्स को तहफ़्फ़ुज़ सेफ गार्ड देना, ठीक है, जो कि खुद ना संभाल सकते हो। यहाँ तक बात क्लियर है। Thank you so much.